नमस्कार दोस्तों, मैं हूं इंजीनियर सागर और आप देख रहे हैं हमारा channel civil engineer for you. So guys, हमने एक थ्री डी एलिवेशन डिजाइन किया हुआ है, जैसे कि आप देख सकते हैं काफ़ी खूबसूरत नजर आ रहा है। इसकी चौड़ाई 24 फीट रहने वाली है और लंबाई उसकी पैंसठ फीट रहने वाली है। तो उसके कुछ कलर कॉम्बिनेशन है जो कि आज मैं आपको दिखाने वाला हूँ, तो आप देख सकते हैं। तो एक कलर कॉम्बिनेशन हमने एक बनाया था और यहाँ पे एक देख सकते हैं कलर कॉम्बिनेशन डिजाइन किया था। डिजाइन में आपको थोड़ा नॉमिनल चेंजेस देखने को मिल रहा है। यहाँ पे देख सकते हैं जो अपना फर्स्ट फ्लोर रहने वाला है, यहाँ पे इसको बालकनी के देखने को मिल रही है आपको। और यहाँ पे इस डिजाइन में आप देख सकते हैं यहाँ पे आपको बालकनी नहीं नजर आ रही। तो थोड़ा नॉमिनल चेंजेस हमने किए थे, जैसे कि आप देख सकते हैं। गाइस, हम इस चैनल पे डेली एक हाउस डिजाइन की वीडियो लेके आते हैं जिसमें आपको प्लान या थ्री डी एलिवेशन देखने को मिलता है। तो अगर आपको भी इस वीडियो देखना पसंद है, आप भी एक घर बनवाना चाहते हैं तो हमारे चैनल पर जाके आप देख सकते हैं, आपके हाउस प्लान का आइडिया ले सकते हैं कि आपको नक्शा कैसे बनाना है। अगर आपको कस्टमाइज प्लान बनाना है हमसे तो यहाँ पे हमारा नंबर दिया हुआ है, इस नंबर से आप कांटेक्ट करके आपके लिए नक्शा बनवा सकते हैं। चलिए गाइस, मैं आपको इसका नक्शा भी समझा देता हूँ, नक्शा हमने कैसे डिजाइन किया हुआ है। तो गाइस, यहाँ पे देख सकते हैं उसकी चौड़ाई 24 फीट रहेगी और लंबाई पैंसठ फीट रहेगी, जो कि अपना वेस्ट फेसिंग हाउस प्लान था। गाइस, ये प्रॉपर्टी देख सकते हैं, वन साइड रोड और थ्री साइड कवर प्रॉपर्टी थी, west facing house plan design किया हुआ है। तो यहाँ पे सामने की तरफ देख सकते हैं, यहाँ पे हमने मेन गेट डिजाइन किया हुआ है जो कि अपना 10 फीट का रहने वाला है। इससे अंदर चले जाएंगे तो यहाँ पे अपन पार्किंग स्पेस मिल जाएगा। उसके सामने गाइस देख सकते हैं 4 फीट 6 इंच का हमने गार्डनिंग स्पेस छोड़ा हुआ है, जहाँ पे अपन गार्डनिंग कर सकते हैं। तो जो पोर्च रहने वाला है उसकी साइज की बात करें तो 11 फीट 9 इंच बाई 12 फीट 7 इंच रहेगी। जो पोर्च की साइज हमने डिजाइन की हुई है, क्लाइंट के रिक्वायरमेंट के अनुसार डिजाइन की हुई है। आप तो जो पोर्च रहने वाला है उसकी साइज आप बड़ी भी रख सकते हैं कार पार्किंग के लिए, तो ये सफिशिएंट जगह नहीं है कार पार्किंग के लिए, तो यहाँ पे उसको बड़ा करवाना पड़ेगा। तो यहाँ पे अपना मेन डोर रहेगा जो कि वेस्ट फेसिंग रहेगा। अंदर चले जाएंगे तो यहाँ पे अपन लिविंग हॉल में पहुंच जाते हैं। तो गाइस, यहाँ पे देख सकते हैं जो साइज रहने वाली है अपनी लिविंग हॉल की 12 फीट बाई 20 फीट रहेगी। तो अपन जो पोर्च बड़ा करना चाहते हैं तो अपना पोर्च यहाँ से स्टार्टिंग कर सकते हैं, मतलब लग-, लगभग अपन 5 या 6 फीट तक पोर्च बढ़ा सकते हैं, जिससे आपकी बड़ी सी बड़ी गाड़ी आराम से पार्किंग हो जाए। तो यहाँ पे जो अपना लिविंग हॉल रहेगा उसमें आप देख सकते हैं यहाँ पे पूरा सीटिंग हमने डिजाइन किया हुआ है और सामने की तरफ अपन को एक विंडो मिल जाती है जिससे वेंटिलेशन हो सके। तो और यहाँ पे देख सकते हैं गाइस, यहाँ पे हमने एक बेडरूम डिजाइन किया हुआ है, 10 फीट बाई 12 फीट का रहेगा। यहाँ पे डबल बेड डिजाइन किया हुआ है और सामने की तरफ विंडो मिल जाती है। देन गाइस आगे पहुंच जाएंगे तो यहाँ पे हमने सीढ़ियाँ डिजाइन की हुई है। तो यहाँ से अपनी सीढ़ियाँ स्टार्ट होती हैं और इसके नीचे का जो स्पेस है हम उसे स्टोर रूम की तरह भी यूज कर सकते हैं। उसी के सामने हमने डिजाइन किया हुआ एक कॉमन टॉयलेट 7 फीट 3 इंच बाय 5 फीट 6 इंच का रहेगा, जिससे वेंटिलेशन के लिए हमने छोटा सा ओटीएस यहाँ पे दिया हुआ है। 2 फीट 3 इंच बाई 5 फीट 6 इंच का यहाँ पे ओटीएस मिल जाता है, जिससे हमारे डब्ल्यूसी मतलब टॉयलेट का बाथरूम को वेंटिलेशन मिल सके और बेडरूम को वेंटिलेशन मिल सके। सो गाइस आगे जाएंगे तो यहाँ पे देख सकते हैं डाइनिंग मिल जाता है 10 फीट बाई 8 फीट 3 इंच का।
तो यहाँ क्या यहाँ पे आपका छः या सात मेंबर का डाइनिंग टेबल आराम से अरेंज हो जाएगा। देन आगे पहुंच जाएंगे तो यहाँ पे हमने एक बेडरूम डिजाइन किया हुआ है बारह फीट बाय बारह फीट का। यहाँ पे उसका वार्डरोब रहेगा और यहाँ पे हमने डबल बेड डिजाइन किया हुआ है। तो गाइस इस पैसेज की जो विड्थ रहने वाली है चार फीट छः इंच रहेगी और यहाँ पे हमने एक स्टोर रूम डिजाइन किया हुआ है पाँच फीट बाई पाँच पाँच फीट बाई छः फीट नौ इंच का। तो उसका डोर यहाँ पे रहेगा। उसी के सामने एक बेडरूम मिल जाता है बारह फीट बाई बारह फीट छः इंच का। और यहाँ पे देख सकते हैं उसको बैक साइड हमने एक डोर दिया हुआ है जिससे हम इस सीट हाउस को यूज़ कर सके। और गाइज यहाँ पे एक टॉयलेट हमने डिजाइन किया हुआ पाँच फीट बाई छः फीट का। आप चाहे तो इसे यहाँ पे अटैच टॉयलेट भी बना सकते हैं। तो इसकी एंट्री हमने बाहर से दी हुई है, मतलब अपन यहाँ सिट आउट की तरह से उसकी एंट्री मिल जाती है जिससे हम टॉयलेट यूज़ कर सके। और यहाँ पे हमने किचन डिज़ाइन किया हुआ है दस फीट बाई नौ फीट का। और गाइस यहाँ पे देख सकते हो जो सीट हाउस हमने डिज़ाइन किया हुआ है उसकी साइज रहेगी छः फीट छः इंच बाई सत्रह फीट नौ इंच की। तो इस तरह हमने डिज़ाइन किया था चौबीस फीट बाई पैंसठ फीट का। आप चाहे तो इसका अभी देख सकते हैं पैंसठ फीट तो उसकी लंबाई आने वाली है, आप उसे चौबीस बाई साठ में भी डिज़ाइन कर सकते हैं। तो गाइस आपको वीडियो कैसा लगा COMMENT करके बताइए और अपने दोस्तों के साथ SHARE करें और चैनल पर नए तो चैनल को SUBSCRIBE करके बेल आइकन को दबा दीजिए।